दोस्तों, आज आपके लिए एक ऐसी रेमेडी लेकर आई हूँ जो कि आपके बालों के झड़ने को रोकेगी, बालों की लंबाई बढ़ेगी और साथ ही साथ नए बाल उगना स्टार्ट होंगे। बहुत ही आसान, बहुत ही बढ़िया हर्बल नुस्खा आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। ना कोई केमिकल है, ना कोई प्रिजर्वेटिव, ना किसी तरह का कोई कलर हम इसका, इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं। दोस्तों 100% प्योर रेमेडी है। यहाँ पर सबसे पहले लेना है आपको एक मेडिसिनल प्लांट एलोवेरा धृत कुमारी। एलोवेरा की एक पत्ती लेना है दोस्तों, हमेशा फ्रेश पत्ती का इस्तेमाल करें, केमिकल वाले प्रोडक्ट से जितना हो सके उतना बचकर रहें। आपको यहाँ पर एलोवेरा का जो पौधा होता है उसमें से एक पत्ती को काट लेना। घर पर एलोवेरा का पौधा ज़रूर लगाएं। आप देख सकते हैं मैंने कम से कम तीन से चार गमलों में एलोवेरा का पौधा लगाया है। जब भी मुझे ज़रूरत पड़ती है, चाहे बालों के लिए चाहे स्किन के लिए, हम लोग एलोवेरा की एक ताज़ी पत्ती को काट कर लाते हैं और उसका इस्तेमाल करते हैं। और बहुत ही अच्छी रेमेडी आपके साथ शेयर करते हैं दोस्तों, जिनका रिजल्ट हम लोगों को अच्छा मिलता है वही आप तक पहुंचाई जाती है। और आप मेरी कोई भी रेमेडी ट्राई करें, 100% आपको इसका रिजल्ट मिलेगा। जितनी अच्छी आप लोग केयर करेंगे ना दोस्तों, बाल आपके उतने ही हेल्दी होंगे, हेयर फॉल रुकेगा, बालों की लंबाई बढ़ेगी। तो एलोवेरा को काटने के बाद थोड़ी देर आप इसे खड़ा करके रखें। इसका जो येलो सब्सटेंस होता है वो काफ़ी एलर्जिक रिएक्शन देता है। खड़े रखना, मैंने भी इसे खड़ा रखा था 10 मिनट तक के, धो लिया, पोंछ लिया, साइड निकाल दिए हैं, इसके जो एजेस हैं उन्हें रिमूव कर दिया है। और साथ ही साथ इसका जो छिलका है दोस्तों उसे भी आप हटा सकते हैं, नहीं चाहें तो ना हटाएं, क्योंकि एलोवेरा के छिलके में भी बहुत सारे विटामिन्स और बहुत सारे मिनरल होते हैं। तो आप दोनों तरह से ही इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, केवल जेल भी निकाल सकते हैं या फिर आप इसका इस्तेमाल छिलके सहित भी कर सकते हैं। मैंने सिर्फ ऊपर का छिलका आपको दिखाने के लिए हटाया है, ये देखिए। बाकी एलोवेरा का मैं ऐसे ही इस्तेमाल कर रही हूँ। सिर्फ इसके जो किनार होते हैं ना, कांटेदार एजेस, उन्हें रिमूव करना ज़रूरी है। धोकर पोंछकर फिर इस पत्ती का आपको इस्तेमाल करना है। दोस्तों, चाहे हमारे बालों की बात करें, चाहे हमारे स्किन की बात करें, चाहे हमारी सेहत की बात करें, एलोवेरा प्रकृति का एक वरदान है। जो छिलका निकला है ना दोस्तों, उसको मैंने अपने हाथों पर ऐसे रगड़ लिया है। आप अपने चेहरे पर लगा कर देखें, झुर्रियाँ नहीं आएंगी, रिंकल्स नहीं आएंगे, लंबे समय तक आप जवां बने रहेंगे। बाजार में तो तरह तरह के ब्यूटी प्रोडक्ट आते हैं, बहुत सी क्रीम आती, बहुत से एलोवेरा जेल आते हैं, परंतु ये जो है ये 100% प्योर है। सभी तरह के एज ग्रुप वालों को एलोवेरा सूट करता है, चाहे टीनेजर्स हों, चाहे ज़्यादा उम्र की महिलाएं हों, चाहे पुरुष हों, कोई भी इसे लगा सकता है। एलोवेरा एक ऐसी चीज़ है दोस्तों, एक औषधि है, एक संजीवनी है। इसीलिए तो आयुर्वेद में एलोवेरा का इतना ज़्यादा महत्व है। बहुत सी दवाई को बनाने में भी इस ग्वार पाठा धृत कुमारी का इस्तेमाल किया जाता है। एक पत्ती ली है, बारीक टुकड़ों में काट लिया है। अब हम यहाँ लेंगे नारियल तेल, कोकोनट ऑयल। आप यहाँ पर ऑलिव ऑयल ले सकते हैं यदि आप लोग लगाते हैं, परंतु सरसों का तेल अभी ना लें। सरसों के तेल का इस्तेमाल केवल ठंड के मौसम में ही करना है, गर्मी में बिल्कुल भी नहीं करना है। तो मैंने एक कटोरी नारियल का तेल इसमें डाल दिया है। इस कटोरी में आप देख सकते हैं थोड़ा तेल अभी मैं और भी इसमें ऐड करूंगी। बहुत अच्छी तरह से मिक्स कर लें। आप चाहें तो इस एलोवेरा को डायरेक्ट कुक कर सकते हैं, पका सकते हैं, गैस के ऊपर रखकर किसी भी भारी तले के बर्तन में डालकर पका सकते हैं। और भी अच्छे रिजल्ट के लिए आप एक कटोरी नारियल तेल में ये एलोवेरा के टुकड़े डालकर आप एक दिन के लिए धूप में रख दें।
आज मेरे पास यहाँ पर है ऑर्गेनिक नेत्रा का प्योर ब्लैक काजल जो कि 100% टॉक्सिन फ्री है, enriched with organic ingredients, vegan है, स्मज प्रूफ है, वाटर प्रूफ है और लॉन्ग लास्टिंग है। इसके आप पैकेजिंग देख सकते हैं, बहुत ही ज्यादा क्लासी है। एंड साथ ही मैं आपको एक और खास बात बताती हूँ कि ये बहुत ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग है, लंबे समय तक हमारे आंखों पर लगा रहेगा, क्रुएल्टी फ्री है, प्लांट बेस्ड है, सेफेस्ट काजल है और साथ ही प्रेगनेंसी फ्रेंडली भी है। और ये पूरी तरीके से ऑर्गेनिक है, स्मज प्रूफ है, वाटर प्रूफ है, ट्रांसफर रेजिस्टेंट भी है। और अब मैं आपको बताती हूँ इसके ऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट्स के बारे में। इसमें है कैस्टर ऑयल जो कि बहुत ही ज्यादा नरिशिंग है और सॉफ्ट होता है, शिया बटर है जो कि ड्राई पैचेस को मॉइस्चराइज करता है, कोकोआ बटर है जो कि सन के अगेंस्ट हमारा प्रोटेक्शन करता है, आलमंड ऑयल है जो कि हमारे लैशेस को हाइड्रेट करता है, विटामिन ई ऑयल है जिसमें कि एंटी एजिंग बेनिफिट्स हैं। इसे यूज करने का तरीका है कि अपने हाथों को सीधा रखिए और एक स्लीक सी थिक लाइन ड्रॉ करिए अपने लोअर आईलाइट आईलिड में, वाटर लाइन पर। मैं आपको इसे अपने हाथों पर स्वैच करके भी दिखा रही हूँ ताकि आप लोग इसका टेक्सचर देख सकें। बिल्कुल जेट ब्लैक है, इंटेंस है और इसका कलर बहुत ही ज्यादा बोल्ड है, काफी ज्यादा ड्रामेटिक I looks create करने में आपकी हेल्प करेगा। सेंसिटिव आईज के लिए सूटेबल है, सल्फेट फ्री है, अल्कोहल फ्री है, लेड फ्री है और पैराबेन फ्री भी है। और पूरी तरीके से ये सर्टिफाइड है, ऑर्गेनिक इंग्रेडिएंट से बना हुआ है, केमिकल फ्री है और हमारे आंखों की बहुत अच्छे से केयर करेगा। क्रुएल्टी फ्री प्रोडक्ट्स है, इसे एनिमल्स पर भी टेस्ट नहीं करा गया है। ये देखिए, अब मैं आपको इसे अपने आंखों पर अप्लाई कर कर दिखा रही हूँ। इसे अप्लाई करना बहुत ज्यादा इजी है, लेकिन मैं आप लोगों को एक सजेशन दूंगी कि आप एक बार इसे अप्लाई करने से पहले पैच टेस्ट करके जरूर देखें ताकि आपको कोई स्किन इरिटेशन तो नहीं हो रहा है, वो भी आप लोग नोटिस कर सकें। तो मुझे तो पर्सनली ऑर्गेनिक नेत्रा का ये जो काजल है बहुत ही ज्यादा अच्छा लगा और अगर आप लोग इसे परचेस करना चाहते हैं तो मैं इसके लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ, आप वहां से इस प्रोडक्ट को परचेस कर सकते हैं। मेरी तरफ से 100% येस है, इसे परचेस जरूर करें।
आप देख रहे हैं कितना ये जो तेल है थोड़ा स्लैमरी सा हो गया और भी ज़्यादा ये एलोवेरा का जो जेल है उसमें निकलने लगा है। और अब इस तेल को मैं एक बॉटल में डालूंगी एलोवेरा के पीस सहित। दिन भर इसे धूप में रखें, आप चाहें तो दो दिन भी धूप में रख सकते हैं।
अगर इस्तेमाल करना चाहें तो दिन भर की धूप के बाद आप शाम को इस तेल का इस्तेमाल कर सकते हैं। इतने देर में तो इसके सारे न्यूट्रिएंट्स इस ऑयल में आ जाएंगे। इस तेल को ना हमने पकाया है दोस्तों, ना ही कुछ मेहनत है इसमें, आप इसे ज़रूर बनाएं। जो नेचुरल चीज़ें होती हैं ना दोस्तों, वे हंड्रेड परसेंट वर्क करती हैं, क्योंकि इसमें कोई कलर या खुशबू या कोई केमिकल प्रिजर्वेटिव नहीं है, तो वर्क तो करना ही है। तो इस तरह से मैंने एलोवेरा के पीस नारियल तेल सहित डाल दिए हैं। कांच की बॉटल ली है, प्लास्टिक के बॉटल का इस्तेमाल ना करें तो ज़्यादा अच्छा है। अब इस तेल को मैं दिन भर धूप में रखूंगी, उसके बाद बढ़िया अच्छी ऑयलिंग करना है। जब भी तेल लगाएं रात भर लगा कर रखें, आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बीच बीच में धूप में मैंने इसे एक दो बार चला दिया, थोड़ा ऊपर नीचे कर दिया है, आप देख सकते हैं तेल मेरा बन के तैयार है। आप दो दिन की धूप में भी रख सकते हैं। तो ये देखिए तेल बन गया है, अब आप इसे छान कर इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों किसी भी रेमेडी को बहुत ज़्यादा बनाकर ना रखें। आप देख सकते हैं ये तेल मैंने बहुत ज़्यादा नहीं बनाया है, मुश्किल से तीन से चार बार के इस्तेमाल के लिए ये तेल बनाया है। जब भी बालों में तेल लगाएं ये बात का ध्यान रखें दोस्तों कि हमारे बालों को बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स मिले। और एलोवेरा, इसमें तो vitamin B one, B two, vitamin B twelve, vitamin C, vitamin E होता है, तभी तो हमारे बालों और त्वचा दोनों के लिए इतना फायदेमंद है। ये देखिए आप तेल का रंग देख सकते हैं बदल गया है, तेल थोड़ा और भी ज़्यादा चिकना हो गया है। तेल तो वैसे भी चिकना होता है, परंतु एलोवेरा के जेल के सारे न्यूट्रिएंट्स इस ऑयल में आ गए हैं। बालों की जड़ों पर मसाज करते हुए लगाना है। तो आप देख सकते हैं मेरी बेटी के बाल बहुत हेल्दी हैं और जो भी रेमेडी हम लोग बनाते हैं दोस्तों अपने पर ट्राई करने के बाद ही आप तक आती हैं, तो अच्छा रिजल्ट मिलता है। बस वही चीज़ें आपके साथ शेयर करते हैं दोस्तों, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। एलोवेरा का जो तेल होता है दोस्तों, एक ऐसा मैजिकल ऑयल है जो बालों से जुड़ी हुई सारी परेशानी को दूर करेगा। बालों की लंबाई बढ़ेगी, बालों का झड़ना रुकेगा, आपके स्कैल्प को हाइड्रेट करेगा। कई बार हमें हेयर फॉल इसलिए भी होता है यदि हमारे बाल बहुत ज़्यादा सूखे होते हैं, ड्राई होते हैं, तो भी हमारे बाल झड़ने लगते हैं। और बालों के लिए तो एलोवेरा को बेस्ट माना गया है। आपके बालों को बहुत अच्छी तरह से न्यूट्रिएंट्स देगा दोस्तों, और साथ ही साथ इससे आपके नए बाल उगना स्टार्ट होंगे। गंजेपन की समस्या को दूर करता है, क्योंकि एलोवेरा में खुद में अपने आप में इतने नेचुरल ऑयल्स होते हैं दोस्तों, जो कि हमारे स्कैल्प को हेल्दी रखते हैं। डैंड्रफ की समस्या दूर होगी। कई बार बहुत ज़्यादा डैंड्रफ और रूसी के कारण भी बाल झड़ते हैं। इस तेल को पूरे बालों की लंबाई पर लगाएं, बालों के एंड में, बालों के छोर पर इस तेल को ज़रूर लगाएं। बढ़िया अच्छा कम से कम पाँच सात मिनट मालिश करें, रात भर इस तेल को लगाएं। आप चाहें तो नेक्स्ट डे हेयर वॉश कर सकते हैं, आप लोग शैम्पू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, परंतु तेल आपको रात भर लगा कर रखना है ताकि आपको इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिले। तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें, बहुत बढ़िया ऑयल है ये दोस्तों। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, Tips Theatre चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और ऑयल जरूर।